श्रीनाथ जी गुरु जी को Alakh Aadesh, माँ भगवती को Alakh Aadesh, रांची वाले Bhairava बाबा को Alakh Aadesh, आप सभी को आदेश आदेश। जीवन में अगर धन ना हो तो जीवन में कुछ भी होना संभव नहीं है। अगर आप सन्यासी नहीं हैं तो, अगर आप सन्यासी हैं तो भी धन की आवश्यकता पड़ती है। इतने धन की ज़रूर कि आपका पेट भर सके। संतुष्टि एक दूसरा आयाम है, लेकिन संतुष्टि तक पहुंचने के लिए भी आपके पास धन होना चाहिए। मैं हमेशा बताता हूं कि जिनके पास धन नहीं है उनके लिए आध्यात्म करना बड़ा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि आध्यात्म करने समय ये भी एक फुल टाइम जॉब है। आपको आध्यात्म करते हुए जो महामाया ने आप पर संघर्ष की बेड़ियाँ डाल रखी हैं, जो परिवार है आपका, उसकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ये सब पूरा करते हुए आध्यात्म में भी आगे बढ़ना होता है। तो लक्ष्मी महामाया एक ऐसा प्रसाद है जिसके लिए हम लोगों को जब तक जीवित हैं और इस शरीर में है प्रयत्न करते रहना चाहिए। बहुत लोगों के जीवन में ऐसा होता है कि कितना भी प्रयत्न कर ले धन नहीं आता है, मतलब रोजी रोजगार शुरू भी नहीं होता है। तो ये जो पहला मंत्र है उनके लिए है जो बिल्कुल शून्य पे खड़े हैं और उनको समझ में ही नहीं आ रहा है कि उनको रोजगार मिले कहाँ से, धन की प्राप्ति हो कहाँ से। ठीक है, इस मंत्र को करने के लिए रोज सुबह उठेंगे, जो नित्य कर्म है, मतलब मुंह की सफाई, शरीर की सफाई, पेट की सफाई सब करके और गुरु वंदन करके, गणपति का वंदन करके इकतालीस दिनों तक इस मंत्र का एक एक माला जाप करेंगे। ठीक है, इसमें दो चीज़ ध्यान रखना है कि आसन जो है वो ऊन का होगा और दिशा जो है वो पूर्व की तरफ होगा। रोज धुले हुए कपड़े पहनेंगे। मंत्र सुनिए। काली कंकाली Mahakali, मुख सुंदर जिए वयाली, चार बीर Bhairava चौरासी, बात जो पूजू पान मिठाई, अब बोली काली की दुहाई।
काली कंकाली Mahakali मुख सुंदर जिए वयाली, चार वीर Bhairava चौरासी, बात जो पूजूं पान मिठाई, अब बोली काली की दुहाई। रोज़ एक माला इसका करना है इकतालीस दिनों तक सुबह सुबह। इसमें कोई भी आपको हवन मार्जन तर्पण ये नहीं करना, सिर्फ जाप काली कंकाली Mahakali मुख सुंदर जिए वाली, चार वीर Bhairava चौरासी, बात जो पूजू पान मिठाई, अब बोली काली की दुहाई। ठीक है, इसमें एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि अगर ये आपने जाप शुरू किया, आपको धन लाभ का कोई स्रोत मिल जाए, आपको नौकरी मिल जाए, तो ऐसा नहीं करना है कि sadhna को रोक देना है, क्योंकि जितना चमत्कारी इसका प्रभाव है, जितना जल्दी ये असर करता है उतना ही जल्दी इसका असर ख़त्म भी होता है। इसीलिए इसको इकतालीस दिन का जो आप शुरू करेंगे संकल्प लेकर के, उसको पूरा इकतालीस दिन कीजिएगा, भले आपको कोई भी नौकरी मिल जाए। ठीक, दूसरा मंत्र विधान उन लोगों के लिए है। <clears throat> देखिए, जो तांत्रोत्तर विधि है ना, उसमें व्यापार वर्धक बोलते हैं, व्यापार वर्धक किसी भी चीज़ को, ठीक है, व्यापार वृद्धि कारक बोलते हैं। व्यापार का मतलब सिर्फ बिजनेस नहीं होता है। जिस ज़माने में ये तंत्र मंत्र बनाए गए थे, उस ज़माने में हर काम व्यापार ही होता था। जैसे लेबर है तो लेबर भी एक तरह का व्यापार होता था उस समय कि भैया हम आपके यहाँ काम करेंगे, उसके बदले आप हमें ये देंगे। आज का बात करें, कल का बात करें, महीने की बात करें, अभी के जैसा नहीं था कि नौकरी पकड़ लिया और वो चलता ही रहे। तो सबको व्यापार ही बोलते थे। ठीक है, तो आपकी अगर नौकरी में भी वृद्धि नहीं हो रही है या आपका व्यापार जो है वो ठंडा पड़ा हुआ है, तो इस मंत्र को आप करेंगे। ठीक है, इसको सिद्ध करना पड़ता है। नौकरी में भी आपको प्रोन्नति मिलेगी और व्यापार है तो उसका वृद्धि होगा ही। शनिवार की रात्रि को तीन मुट्ठी काली मिर्च, ठीक है, तीन गोमती चक्र, इनको मिला ले और एक लाल पोटली में बांध कर रख लें। ठीक है, फिर एक दीपक लेंगे, उसमें सरसों का तेल डालेंगे और उसको जलाएंगे। जला करके पहले ये जो पोटली हमने बनाई है जिसमें तीन मुट्ठी काली मिर्च है और तीन गोमती चक्र है, उसको सामने रखेंगे। ठीक, और फिर अपने और उस पोटली के बीच में दीपक रख के उसको प्रज्वलित कर लेंगे दीपक को। ठीक है, और जब आप प्रज्वलित करेंगे तब भी आप जो मंत्र मैं भी आपको बताऊंगा उसको करेंगे। उसके बाद जो है ग्यारह माला।
स्फटिक की माला पर आप जाप करेंगे। अच्छा, इसमें आसन का कोई बंधन नहीं है तो उन्हीं आसन रखेंगे, और क्योंकि दिशा का बंधन नहीं है तो जो भी आपके घर का पूजा स्थान है वहीं पर आप पूजा करेंगे। ग्यारह माला जाप कर लेंगे, उसके बाद उस पोटली को ले जा करके जो आपका व्यापार का स्थान है या जहां आप नौकरी करते हैं वहां लटका दें। जब तक ये लटकता रहेगा तब तक आपका व्यापार चलता रहेगा। जब लगे इसका असर खत्म हो रहा तो फिर से पूजा करेंगे। ठीक है, मंत्र सुनिए। भवरा भवर करे मन मेरा, डंडी खोल व्यापार बढ़ेरा। व्यापार बढ़ा और कारज कर, नहीं करे तो काली मैया, काल काल जो फोड़ खावे ठह ठह फट। भवरा भवर करे मन मेरा, डंडी खोल व्यापार बढ़ेरा। व्यापार बढ़ा और कारज कर, नहीं करे तो काली मैया, काल काल जो फोड़ खावे ठह ठह फट। ठीक है, ये प्रयोग बहुत लोगों ने किया है और लगभग सबके जीवन में सफलता आई है। तो ये पोटली आप टांग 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 कर रखेंगे। एक चीज़ ध्यान रखेंगे कि ऐसा जब भी हम लोग यंत्र बनाते हैं तो कोशिश करते हैं कि हर इकतालीस दिन में इस पोटली को बदलते रहें। असर कर रहा है तो उसको रहने दीजिए, फिर एक जो है पोटली बना करके उसको तैयार रखेंगे। तीसरा जो मंत्र है इसमें कोई विधान नहीं है। इस मंत्र को रोज सुबह उठ करके 108 बार जाप करना है। तो जिस भी व्यापार, नौकरी, किसी भी पेशे में आप होंगे तो आपको जो है इस मंत्र के जाप मात्र से, इस पर टिक्की माला या फिर कमल गट्टे की माला पे जाप करेंगे तो आपको सिर्फ इस मंत्र के जाप मात्र से बहुत ही मतलब आ, मतलब ऐसा कहा जाता है कि बहुत अद्भुत है, अद्वैत है ये मंत्र। साबर मंत्रों में लक्ष्मी का इससे तेज मंत्र नहीं है। ठीक है, तो रोज 108 बार जाप करेंगे, आपको लाभ होगा। मंत्र सुनिए। जय जय लक्ष्मी भंडारी माई, सात द्वीप नवखंड दुहाई, रिद्धि सिद्धि के गुण लाई, ला व्यापार करावे ज्यों चाहू त्यों कार्य करावे, ओम ठह ओम। ठह जो है ना वो यक्षिणी का भी बीज मंत्र है। तो जो यक्षिणी की जो sadhna होती है, हाँ, उसमें जो यक्षिणियों का नाम है उसमें एक लक्ष्मी यक्षिणी भी है। तो ये दोनों के बीच के मार्ग को अपनाया गया। मैंने आपको बताया था कि माँ पार्वती ने ब्रह्मा जी को एक विधान दिया था कि कलयुग में लोग लक्ष्मी सिद्ध नहीं कर पाएंगे तो यक्षिणी सिद्ध करेंगे। ठीक है, तो उसी का एक चरण है ये भी। तो इस मंत्र को 108 बार जाप करेंगे आप तो आपको बहुत धन की प्राप्ति होगी, व्यापार अच्छा चलेगा, दुविधाएं कम होंगी। जय जय लक्ष्मी भंडारी माई, सात द्वीप नवखंड दुहाई, रिद्धि सिद्धि के गुण लाई, ला व्यापार करावे ज्यों चाहूँ त्यों कार करावे, ओम ठह ओम। ठीक है, जिनको इससे लाभ नहीं होता है, ऐसे तो बहुत कम चांस है कि ये तीन मंत्र में से कोई भी एक पकड़ के अगर आप सिद्धि करने लगे, चालीस दिन, इकतालीस दिन, पैंतालीस दिन ऐसा करें इसका जाप, लाभ ना हो ये बहुत मुश्किल है। अगर नहीं होगा तो आगे चल के मैं धनदा यक्षिणी की साधना बताऊंगा, वो आप लोग करिएगा तो अत्यंत लाभ होगा।
देवराजसेव्यमानपावनाब्धिपङ्कजं व्यालयज्ञसूत्रमिन्दुशेखरं नारदादियोगिवृन्दवन्दितं दिगम्बरं काशिकापुराधिनाथ कालभैरवं भजे।
आज के लिए इतना ही। जिनको पेड व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ना है वो मेरे नंबर nine four three one one eight eight five eight five से जुड़ सकते हैं। उसमें जो साधना का शुरुआती विधान है वो मैं आप लोगों को बताता हूँ, जैसे यंत्र बनाना, हवन करना, Bhairava जी की पूजा करना। जिनको आगामी कार्यक्रम जानना हो वो मेरे website W W W dot Aghor tantra Rahasya dot com पर जा सकता है।
भानुकोटिभास्वरं भवाब्धितारकं परं नीलकण्ठमीप्सितार्थदायकं त्रिलोचनं
डायरेक्ट अपॉइंटमेंट के लिए व्हाट्सएप पर आप अपॉइंटमेंट ले सकते हैं या बात करने के लिए कॉल मी ऐप डाउनलोड कीजिए, उसमें Rudranath at C M four search करेंगे तो आपको मेरी प्रोफाइल मिलेगी। आज के लिए इतना ही। महाभैरव महालक्ष्मी की कृपा आप लोगों पे बरसाएं, ऐसी मेरी उनसे प्रार्थना है। आप सभी को आदेश आदेश Alakh Aadesh.